बच्चों, आज मैं आपको वर्ण के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ। वर्ण में वर्ण विचार पढ़ना है, है ना। देखिए, वर्ण विचार में मैं क्या क्या पढ़ना है इस पाठ के अंतर्गत हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले ये जानेंगे कि वर्ण क्या है, है ना। तो वर्ण क्या है, इसका उपयोग क्या है, इसको लिखते कैसे हैं, इत्यादि बातों को हम लोग जानेंगे। तो बच्चों, भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है, जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। और टुकड़े का मतलब क्या है कि उसको और तोड़ा नहीं जा सकता। वर्ण से ही हम शब्दों का निर्माण करते हैं और जब शब्द बनता है तो वाक्य में उसको हम बदल सकते हैं, परिणत कर सकते हैं, वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं। जब वाक्य बनेगा तो फिर ये पुस्तक के जो हम पढ़ते हैं उन वाक्यों का ही समूह होता है, जो हमारी लेखक की या अन्य लोगों की भावनाएं उसमें व्यक्त की गई रहती है। जुड़िए और समझिए। बच्चों, इन ध्वनियों को मिलाकर बोलिए। आपका नाम जिन ध्वनियों के मेल से बना है बोलकर देखिए। ये शिक्षिका जो है यहाँ बोर्ड पर बता रही हैं कि इन वर्णों को जोड़ना है और तब क्या करना है, बोलना है। और फिर करें कि अपने नाम की जो ध्वनि है उसे भी बोलना है। चित्र देखकर चित्र देखकर आप समझ गए होंगे कि बोलते समय हमारे मुख से अलग अलग ध्वनियाँ निकलती हैं। किसी भाषा को सीखने के लिए उसके ध्वनि समूह को सीखना पड़ता है। तो ये ध्वनि समूह में क्या आते हैं? वर्ण आएंगे। यही ध्वनियाँ वर्ण कहलाती है। ये ध्वनियाँ क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। इनके खंड नहीं किए जा सकते। इस प्रकार मैंने कहा कि भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसको और खंडित नहीं किया जा सकता है और खंड नहीं किया जा सकता है, वर्ण कहलाता है। तो आइए यहाँ क्या परिभाषा दी गई है उसको देखते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई अथवा ध्वनि जिसके खंड नहीं किए जा सकते वर्ण या अक्षर कहलाती है।
और टुकड़ी का मतलब क्या? देखिए, हम लोग जो पढ़ते हैं कि कहीं-कहीं वर्णों के साथ हम हलंत दे देते हैं, है ना। हलंत देने के बाद जो लिखते हैं, इसे हम क लिख रहे हैं, तो क, तो क हलंत अ में तोड़ दिए तो क्या हुआ, क को जो है और नहीं तोड़ सकेंगे और अ को भी और नहीं तोड़ सकेंगे। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। अब वर्णमाला किसे कहते हैं? तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। व्यवस्थित का मतलब कि उसको सही ढंग से उपयुक्त स्थान पर, है ना, रख कर तब जो समूह बनाया जाता है वही समूह वर्णमाला कहलाता है। प्रत्येक भाषा की अपनी वर्णमाला होती है। हिंदी भाषा की वर्णमाला में वर्ण इस प्रकार हैं। प्रत्येक भाषा की वर्णमाला होती है, क्योंकि वर्णमाला के अभाव में हम शब्दों का निर्माण नहीं कर सकते हैं। स्वर वर्णों की संख्या ग्यारह है, अनुस्वार एक है, अनुनासिक एक है, विसर्ग एक है, आगत ध्वनि अंध्र अर्धचंद्र और नुक्ता है। देखिए, आगत ध्वनि में हालांकि हम प्रयोग करते हैं इसका भी, अ, ड़ का और ड, ढ का, ढ, तो इसमें भी देखेंगे। अब देखिए, अब व्यंजन वर्ण जो है, एक कवर्ग इसके अंतर्गत पांच वर्ण है, चवर्ग इसके अंतर्गत पांच वर्ण है, टवर्ग इसके अंतर्गत पांच वर्ण है, तवर्ग इसके अंतर्गत पांच वर्ण है, पवर्ग इसके अंतर्गत पांच वर्ण है, अंतस्थ ये चार है, ऊष्म ये चार है और संयुक्त व्यंजन भी चार ही है। यहाँ एक चीज बता दें आपको कि ये जो कोष्टक के अंदर जो वर्ण दिए गए हैं, इन वर्णों को अनुनासिक वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुनासिक वर्ण, क्योंकि इसका उच्चारण हम नाक के द्वारा करते हैं। देखिए, ये जो चार यहाँ आगत ध्वनियाँ दी गई हैं, ज, फ, है ना, ज, फ और ढ, ड़ और ढ, ढ नहीं ढ, यानी आप क्या देख रहे हैं कि इसका उच्चारण हम किसी भी शब्द के प्रारंभ में नहीं करते हैं। ये जो दोनों है इसका, इसका होता है, है ना, पर इसका नहीं होता है। ये संयुक्त व्यंजन है, इसमें दो दो व्यंजन वर्ण है और एक स्वर वर्ण छिपा हुआ है। क श अ है इसमें, इसमें त र आ अ है, इसमें ज य आ न है, इसमें तालव स र और अ है। अब देखिए इसके बारे में विशेष बातें बताई गई हैं।
स्वर्ण रहित व्यंजन दिखाने के लिए हलंत का प्रयोग किया जाता है। इन स्वर के बिना, रहित का मतलब के बिना। व्यंजनों का उच्चारण सदा स्वरों की सहायता से होती है। व्यंजनों का उच्चारण किसके सहायता से होगा जी? स्वरों की सहायता से। री स्वर का उच्चारण री की भांति किया जाता है। अ और ढ व्यंजनों का उच्चारण ड तथा ढ से भिन्न होता है, अतः उच्चारण के समय सावधान रहे, जैसे डमरू लड़का, मेढक पढ़ना आदि। ड़ तथा ढ से शब्द आरंभ नहीं होते हैं। नुक्ता का प्रयोग अरबी फारसी शब्दों में किया जाता है। इसका नुक्ता वाले जो शब्द हैं फ और ये ज, इसका प्रयोग किया जाता है शब्द के प्रारंभ में, पर इसका ड और ड का प्रयोग नहीं किया जाता है। उच्चारण एवं प्रयोग के आधार पर हिंदी वर्णमाला में वर्णों के दो भेद होते हैं और ये वर्ण दिए गए हैं, इसके दो भेद हैं। पहला है स्वर वर्ण और दूसरा है व्यंजन वर्ण। तो आइए देखिए स्वर के बारे में देखते हैं। स्वर जिन वर्णों का उच्चारण अन्य ध्वनियों की सहायता के बिना किया जाता है वे स्वर वर्ण कहलाते हैं। यानी सीधे कहे कि स्वर वर्ण जो है अपने आप में किसी दूसरे की मदद लेने की उन्हें आवश्यकता महसूस नहीं होती है। इनका उच्चारण करते समय हवा बिना रुकावट के मुख से बाहर निकलती है। यानी जब स्वर वर्ण का उच्चारण करते हैं तो हवा बिना रुकावट के ही मुख से निकलती है। हिंदी में मूल स्वरों, मूल रूप से स्वरों की संख्या ग्यारह है। इसमें जिसमें अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटी उ, बड़ी उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये जो है ग्यारह स्वर वर्ण हैं और इन्हीं वर्णों की सहायता से शब्दों का निर्माण किया जाता है।